अगर आप भी करते हैं ये पाँच गलतियाँ तो हो जाएँ सावधान, नहीं तो बम की तरह फट जाएगा फ्रिज। कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ्रिज में कई दिनों से फ्रिज जमा होता रहता है।
ऐसे में हमारे
ऐसे में हमारे फ्रिज में लगातार बर्फ जाम जाती है, जो ब्लास्ट का कारण बन जाती है।
पाँच ऐसी गलतियों
आज हम आपको पाँच ऐसी गलतियों के बारे में बताने वाले हैं जिसकी वजह से फ्रिज ब्लास्ट होता है।
ब्लास्ट होता है।
आइए आपको डिटेल में समझाते हैं।
में समझाते हैं।
गर्मियों के मौसम में रेफ्रिजरेटर का इस्तेमाल भी काफी बढ़ जाता है। आज के समय में शायद ही ऐसा कोई परिवार होगा जिसके घर में फ्रिज ना हो।
चाहे मौसम गर्मी,
चाहे मौसम गर्मी को या बरसात, हम फ्रिज का इस्तेमाल हर मौसम में करते हैं।
फ्रिज में खाना
फ्रिज में खाना रखने से बर्बादी नहीं होती है।
एक छोटी
क्या आपको पता है एक छोटी सी लापरवाही कारण इसमें ब्लास्ट हो सकता है।
आर्टिकल में हम
आज की इस आर्टिकल में हम आपको कुछ ऐसी गलतियों के बारे में बताने वाले हैं जिसकी वजह से फ्रिज में ब्लास्ट हो सकता है।
है फ्रिज।
इन गलतियों की वजह से ब्लास्ट होता है फ्रिज।
फ्रिज को ऐसी
आपकी जानकारी के लिए बता दें, हमने अपने फ्रिज को ऐसी जगह पर सेट करना चाहिए जहां पर इलेक्ट्रिसिटी बराबर आती हो।
दबाव की वजह से फ्रिज
ऐसे में फ्रिज के कंप्रेशर पर दबाव कम पड़ता है।
घर में फ्रिज के लिए
कम दबाव की वजह से फ्रिज ब्लास्ट भी हो सकता है।
कई बार ऐसा
इसलिए आप अपने घर में फ्रिज के लिए पावर प्लग का इस्तेमाल करें।
ऐसे में हमारे
कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ्रिज में कई दिनों से फ्रिज जमा होता रहता है।
अगर
ऐसे में हमारे फ्रिज में लगातार बर्फ जाम जाती है, जो ब्लास्ट का कारण बन जाती है। अगर आपके फ्रिज में ज्यादा बर्फ जम रहा है तो आप उसके टेम्परेचर को को कर दें।
कम हो जाएगा।
टेम्परेचर कम होने से बर्फ जमना कम हो जाएगा। अगर आपके फ्रिज में किसी तरह की कोई दिक्कत आ रही है तो एक बार कंप्रेसर जरूर चेक कर लें।
बनवाने से बचे क्योंकि
इस बात का ध्यान जरूर रखें कि लोकल मैकेनिक से बनवाने से बचें, क्योंकि ये लोग लोकल पार्ट का इस्तेमाल करते हैं जिसकी वजह से धमाका हो सकता है।
अपने अपने लगाने को मिलते हैं,
आपने अपने फ्रिज को सर्विस सेंटर ले जाकर दिखा सकते हैं।
लेकिन यह
सर्विस सेंटर में आपको ओरिजिनल पार्ट लगाने को मिलते हैं।
बंद कर दें।
यदि आप अपने रेफ्रिजरेटर का अक्सर उपयोग नहीं करते हैं, लेकिन यह अभी भी हर समय चलता है, तो इसे खोलने से पहले इसे बंद कर दें।
अगर आप
इससे रेफ्रिजरेटर में विस्फोट का खतरा काफी कम हो जाता है।
के जा सकते हैं।
अगर आप घर से कहीं बाहर जा रहे हैं तो आप आने फ्रिज को बंद करके जा सकते हैं।
न्यूनतम तापमान पर
इससे आपका बिजली बिल भी बचेगा।
रेफ्रिजरेटर को
आपको रेफ्रिजरेटर का तापमान कभी भी न्यूनतम तापमान पर सेट नहीं करना चाहिए।
बड़ा कारण है।
इस वजह से रेफ्रिजरेटर को ठंडा करने के लिए कंप्रेसर को अधिक दबाव डालना पड़ता है।
सब्सक्राइब।
ये भी एक बड़ा कारण है जिसकी वजह से फ्रिज ब्लास्ट कर जाता है। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।